लेकर आए हैं जिसमें नेशनलिजम इन इंडिया हम अब तक बात कर चुके हैं क्या क्या नेशनलिजम कैसे आया लोगों कमन में उसका फस्ट वर्ड वर ब्रक आउट इन दा क्या क्या हुआ था उसके बाद फिर आज हम नुम का पार्ट है राइट आस सॉट नोट पर छोटा सा एक नोट देना आपको जिसमें आप एक्जाम में यह चीज़ लेख सकते हैं जो आपके सामने हैं कैसे गांधी जी ऑगनाइजड आ नॉन वाइलेंट सत्याग्रह अगेंस उसके विरुद्ध में एक अनहिंसक सत्याग्रह सुरू की थे रुलेट था इसकी प्रकार का ऐसा कानून था ऐसा नियम था ऐसा रूल्स था जो अंग्रेजुक दौरा लगाया गया था किसी भी प्रकार की terrorism activity अगर किसी हिंदुस्तानी की प्रती या किसी अगेंस उसके अगेंस कोई भी बोलता है अंग्रेजियों के अगेंस उनके रूल के अगेंस तो उसको suspense के तहत पर मतलब बोले ना बोले पस उसको ऐसा लग जाए ऐसा suspense हो जाए कि ये terrorism activity कर सकता है मेरे हिसाफ से तो मैं आजादी चाहता था लेकिन उस अगले के हिसाफ से निए ब्रेटेसर्स के हिसाफ से कोई भी terrorism activity कर सकता है उसको suspense बेस पर दो साल के लिए अंदर लखा जाएगा ये कानून ये था इस कानून का आँ हो जम कर विद्रो हुआ और 6 अप्रेल 1919 को एक बैठक बनाई गई हरताल करा गया जिसमें सभी प्रकार के workers और सभी प्रकार का communication and transportation system सब बंद हो गया सब थब पढ़ गया और protest कहा हो रहा था जलियावाला बाग अमरिस्तार में प्रोटेस्ट हो रहा था उसके बाद आता है what circumstances lead to the जलियावाला बाग message मतलब जलियावाला बाग जहां ये हो रहा था उससमें वहां की circumstances क्या थी तो अगर मैं बात करूं तो जलियावाला बाग हत्याकांट आप लोग ने अप्रेल 1919 अप्रोटेस्ट होने के अगेंस्ट एक प्रोटेस्ट हो था नेशनल लीडर उनके लिए प्रोटेस्ट कहा करा गया था जलियावाला बाग तो इसी के विद्रोर हो रहा था इसी के अगेंस प्रोटेस्ट हो रहा था कहां ओ रहा था जल्यावालबाग अंडिसर में उसके बाद सेकंड पॉइंट देखो क्या है तो सेकंड व्लीजर केम टू राटेंड फ़ायर्वार और अलसो प्रजेंट पार्क उस पार्क में बहुत सारे गाओं के लोग सब लोग आये थे इस सत्याग्रह को इस प्रोटेस्ट में आखमल भाग लेने के लिए और हिस्सा लेने के लिए उस पर जेनरल डायर तीसरा पार्ट के आप देखो आपको एक चीज़ पॉइंट पता होना चाहिए कि जेनरल लास्ट लास्टलऑ नियरली 10 मिनिट्स मोर दिन थाउसंद पीपल वर किल अन्न मेनीज वेंदर दिस इस सथे enterprise इसका मतब 13 परड़ 2019 सिस्वी को एक मीटिंग अगनाइज हुआ कहां जलियवाला बाग अमरिसर में प्रोटेस्ट करने के लिए क्या उनके नेशनल लीडर को अरेस्ट किया गया था इसके ताहर रावलेट एक्ट के पहर ठीक है तो उसी के बिरोह उसी के लिए उसी के तीसरे पॉइंट में जनरल डायर पहुंचता है जलियावला बाग अमरिसर में और अपने सैनिकों के साथ पहुंचता है और अपने सेना को आदेश देता है कि अग्मल फायर करने के लिए और लगभग 10 मिनट तक लगातार फायर इंचलती रही जिनमें से लगभग हजारो लोग उसको जी देर्ट गाईल हों सब्सक्राइब ऑर असे बहुत सारे लोग घायल होगे बहुत बुरी तरीके घाय और इसी चीज जा जाता है जलियावला बाग तो इसी tes बाइन के लाटन को सकता है जलिया अप्रलiah घ Players कुछ सकता है किसके बिरुद्ध में में प्रोटेस्ट करते समय यह हुआ था तो रावलेट एक्ट के अगेंस प्रोटेस्ट करने की बिरुद्ध में उसके बाद आता है What was the Khilafak movement? Khilafak movement, क्या था? How did it become a part of the national movement? ये कैसे राश्ट्रिय movement बन धे है? तो point number one अगर मैं बात करू, point number one के गर बात का रहे हैं तो it was a movement organized by मुहम्मद अली and सियाकत अली थे, दोनों अली ब्रॉदर्स थे, किसके दोरह तो marinade तो आप इस चीज को लिख सकते हो इस पॉइंस को दूसरा पॉइंट क्या है तो तुर्की बाइब ब्रिटिस आफ्टर दफस्ट वर्डवार्ड यानि इसके वह भारत के लिए नहीं हो रहा था यह तुर्की में जो इंजस्टिस हो रहा था तुर्की लोगों के साथ ठीक है उसके विरुद्ध में यह लोग प्रोड़स्ट कर रहे थे कब जब फर्स्ट वर्डवार के समय की बाथ है बिटिसस ने किया था ठीक अब मैं ज्यादा नहीं बोलेंगा आपको समझ आ गया होगा मैं क्या कहना जाता है दा एम आप तब बुव्मेंट वास्ट अगेंस दा इंजस्टिस दन टू तुर्की बाइब बिटिस आफ्टर दफस्ट वर्डव पॉइंट नम्बर थर्ड पॉइंट नम्बर थर्ड में किया था तुर्किस सुल्तान है था थाइटल ऑफ क्लिप दा मुसलिम कंसीडर्ड हीम आज देर इस प्रक्ट्वल लीडर गादी जी सार दिस आज अपार्चुनिटी तो ब्रेंग मुसलिम अंडर दा अम्रेल अफ यूनिफाइड नैशनल मुव्मेंट अब देखो यहां गांधी जी ने थोड़ी सी बुद्धी लगा ली बड़ा अच्छा समय पूर्ने बुद्ध लगाया क्योंकि तुर्की का सुल्तान का जो सुल्तिन सुल्तान का है उसके पास टाइडल था स्क्लिप का उसके बाद य यूनिफाइड दिया ठीक है यूनिफाइड यूनिफाइड नेस्टनल जूकित अर उसको नेस्टनल मूवमेंट की ताहट मोड दिया सबस्क्राइड आप उसके बाद देखो बढ़ा हो गया अब उसके बाद स promotor करान कि आता एंद कलकता अगल का कलकटा की बाथ अधिole सब्सक्राइब कर दिया किसके सब्सक्राइब के साथ सवराज के लिए भी एक मुव्मेंट शुरू कर दिया अब उसके बाद चौथा प्वाइंट आपका क्या आता है सु मेदी आप इसमें क्या हुआ कि बहुत सारे मुसलिम भी इस मुवमेंट को जौइन कर लिए बहुत सारे मुसलिम जू है क्यों कि खिलापत अंदोल नाय जिचल रहा था मुसलिम ही था उसके बाद फिर गांधी ज सबसे बात करके अब यही चीज कलकटा में तो कॉंग्रेस का जो सेशन अब कॉंग्रेस था वो सेप्टंबर 1922 में के रूप में सपोर्ट खिलाफत अंदोलों को सपोर्ट कर दिया और साथ साथ सुराज बुगी और उसके बाद या बहुत सारे मुसलिम भी इस में जॉइन होगे इस मुवमेंट मेंजा ओंक्र पॉर बेहों सोरो करा इस मॉप इंडियन पीपल है भी टैक्सेज हाई प्राइसेज फैमीज एंड इंपिडैमिक्स मेंड पीपल्स लाइफ मिजरेबल कहे रहा है कि पहले जो पहला विश्यू था उसके दारान जो है इंडियन लोगों में क्या हुआ कि बहुत ज्यादा टैक्सेज उनकी उपर पढ़ने थे तो जिसकी वज़े से जो लाइफ बहुत दैनी हो गई मिजरेबल होगे मिजरेबल बहुत बुरी स्थिति हो गई पॉइंडियन पॉइंड नमबर सेकेंड रॉलेटक्ट इन्वाइट लार्ज स्कील प्रोटेस्ट थूआट दा कंट्री अब रॉलेटक्ट कैसे प्रोटी के भी लोग अरेश्ट हो जाते थे और ऐसे अगर मालो किसी से कोई अपने अधिकार का बात जैसे उठाए और तुरंत उसको उठागे जेल बीडाल दिया जाया हमें तुम्हारे पर सक है कि आप हो सकता है विद्रो कर सकते हो आप हो सकता है टार्रिजम एक्टिव पुछ नहीं कर सकते थे ठीक है यह अगले खिसाफ से तो इसी करते हैं गुलान सेकंड पॉइंट के आया जलिया वाला बाग मैसर्स और पांजब मेंडियन इंडियन एनर्जी अब देगों सका कारड़ भी बहुत बड़ा काऱ था ठीक है उसके बाद मुसलिम बिकम अनहा सब्सक्राइब करने के लिए उसके बाद मेनी संक्षाइटी सफर्ड कंसीडरेबल एकनॉमिक डिजास्टर कह रहा है कि आप उस समय जो इंडियन्स थे वो बहुत सारे एकनॉमिक डिजास्टर से यानि फाइनिशियल प्रॉब्लम से गुजर रहे थे इन दे टाउन्स वोकर्स इंडा टाउन्स वोकर्स और अर्टिजन्स दा मेडिल क्लास हैड दी हिट बाई हाई प्राइसेज और सार्टेज और फूड एंड इसेंशियल कॉमोडिटीज कह रहा है कि जो मिडिल क्लास के लोग थे वह भी और मतलब कुल मिला के यह जानलो कि उसमें इंडिया में फूड सॉर्टेज भी हो गया जिसकी वज़े से मतलब जब भाई सब लोग यूद करने के लिए जादा जादा चलेगे तो प्रोडक्श प्रिजन्स वर विक्टिम्स आफ वाइडिश्प्रेड दोट्स एंड इपिडेंट्स के लाग जाने गामेड चेत्र में लोग बहुत गरीब रहते गोग बहुत गरीब लोग थे उसके बाद रॉट यानि सूखा पड़ गया था एक सूखा पड़ गया था एक पैंडिमिक पैसे नहीं रहेगे प्रडेक्शन नहीं और ज्यादा बढ़ा दिये टैक्स टैक्स कम नहीं कि अब जैसे भी दो उसके बाद अगला पॉइंट क्या आता है तो कॉंग्रेस सेशन अट नाधपुर 19-20 अडॉप्टट गांधी जी इस दा आइडिया औफ नॉन कोपरेशन और उसके बाद उनीच सुबीस इस भी में नाधपुर में गांधी जी के आइडिया को अडॉप्ट कर गया नॉन को गांधी जी के बुक में किस प्रकार के आइडिया को एक्स्प्रेस करा गया है तो हमारे पास पॉइंट नॉन जो है देखो गया जितना यह लिखा गया आप इसको अच्छे से पढ़ लिजेगा यही एक्राम में एजिट लिद दीजेगा 100% बहुत अच्छा मार्स आएगा प्रिटिस का जो सासन सकता है वो इस्टब्लीश हो गया भारत में किसके सहायता से इंडियन्स के कोपरेशन के साथ यानि इंडियन्स के सहायता के साथ साथ जो है तभी जैसे किसी भी राजी में राजा सफल तभी हो सकता है जब पुब्लीक का समर्थन हुआ तो इसी प्रकार इंडियन्स का समर्थन हुआ तो राजा भी मतलब इंडियन्स बिटिस रूल लगो गोगे, इसके कोपरेशन से, इंडियन की कोपरेशन से, and had survived and had survived only because of this कोपरेशन, और ये केवल केवल सर्वाइब कर से, केवल इसी कोपरेशन के वाज से, इफ इंडियम स्टून्ष पॉप्रीट अगर इंडियम लोग न कॉंपरेट करतें त्याग देते मना करतें को उन सब्स्ट पिद सिर्च बिटिशू इन इंडिया सब्स्टाइप्स करें क्यांता होता है एंड स्वराज उदकम और स्वराज आ जाता स्वराज पार्ट मालगी स्वराज का रूला दियर फार ही इस लिए नोन-कॉपरेशन movement शुरूट हुआ था वाको समझा गया होगा इसमें महात्मा गादी जी की एक बुक थी जिसमें लिखा जो की बुक का नाम था हिंद स्वराज उस वो नहीं सुननों इसमें महात्मा कादी जी ने डिकलियर कर दिया था कि बिटिस का राज है इसकी सहयता से इंडेयन की कापरेशन की वजह से सहयता हो गया है अगर और इसी वजह सर्वाइब और ये कार रही है की वजह से सब्सक्राइब पर तो इनका एक ही साल के भीतर इनकी सरकार समापत हो जाती ठीक कोलाप्स कर जाता और स्वरा जा जाता इस प्रकार इसी लिए एक प्रकार का नॉन कोपरेशन बूब्मेंट शुरू हुआ था ताकि जो है इनका सरकार कोलाप्स